यार राहा के पापा की फ़िल्म तो चलनी चाहिए यार।
<laughs>
राहा शाम को सैरेलैक नहीं पी पाएगी अगर मैं तीन सौ रुपये नहीं दे के आऊँगा थिएटर में तो है?
कोई नहीं आधे में से उठाएँगे यार।
हाँ चल वर्कआउट कर लेंगे पर चलते हैं राहा के लिए चलते हैं।
वर्कआउट कर लेंगे पर चलते हैं राह के लिए। वासेपुर देख के गाँव चले गए लड़ाई करने।
<laughs> नहीं वाह नौ से बारह का शो देख के एक बजे माँ बाप रेलवे स्टेशन पे सो रहे हैं।
विधायक को मारेंगे।
क्यों भाई बागवान देख लिया हमने तो सीख लिया ये।
इन्फ्लुएंस हो गए।
इन्फ्लुएंस हो गए हम तो।
इन्फ्लुएंस।
भाई भूषण कुमार की जेब में पैसे आ गए।
चले गए।
वांगा साहब ने भी पैसे कमा लिए।
Ranbir Kapoor ने भी वो प्रॉफिट शेयर लिया है।
वीडियो बना के हमने भी कमा लिए। कौन रह गया एंड में? क्यों? Walked out of Animal
अब ये तो स्टार्टिंग में तुमने देख ही लिया होगा उन्होंने तुम्हारे साथ क्या किया?
how dare you as a society we failed हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें
How dare you और बेल आइकन को प्रेस करें।
ताकि आप कोई भी फनी कंटेंट मिस ना कर पाए।
जय दोस्तों मैं हूँ Rrrajesh.
भाई पूरा नाम लिया कर Animal वीडियोस में।
सॉरी जय दोस्तों मैं हूँ रणबीर का दलाल Rrrajesh.
और मैं हूँ दोस्तों Ranbir Kapoor द एक्टर का दलाल Shubham. हम उसके एक्टर एक्टिंग स्किल्स के दलाल हैं सिर्फ़।
बिल्कुल।
पर्सनल लाइफ में वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा कोई हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। सीधी बात ठीक है? हमने देखा कि थोड़ा criticism हो रहा है Animal फ़िल्म का अनफेयर हाँ काफ़ी ज़्यादा अनफेयर मतलब पोलराइज्ड ओपिनियन हो गई है लोगों की।
थोड़ा नहीं काफ़ी ज़्यादा हो रहा है।
या तो एकदम ही लोग तैयार हैं कि वांगा साहब
दो धड़ों में बढ़ चुके हैं एक तो वांगा साहब यू आर द बेस्ट हाँ वांगा साहब you are the worst how dare you
मैंने मैं आपका जूता चाटने के लिए तैयार हूँ इतना प्यार करता हूँ आपसे। हाँ how dare you as a society we failed तो या तो सोसाइटी फेल हो चुकी है या सोसाइटी फ्लाइंग कलर से पास हो चुकी है। अब आ, हमने सोचा कि चलो भाई डिस्कस करते हैं कि till what extent is the criticism justified और कहाँ जाके लोगों के फिर पर्सनल बायसेस आड़े आ रहे हैं और वो सिर्फ़ फिजूल की चीज़ों में अपना वो लगा रहे हैं। एक तो मैं ये देख रहा हूँ कि निकल के आ रहा है लोग इसको as a badge of honour post कर रहे हैं सोशल मीडिया पे वॉक्ड आउट ऑफ़ Animal इसमें किसका नुकसान हुआ भाई?
hmm. तेरह।
तूने टिकट ली, तूने पूरी फ़िल्म के मज़े भी नहीं लिए, जबकि Ranbir Kapoor ने पहले ही बोला था, कमज़ोर दिल वाले फ़िल्म देखने ना आए, जो इजीली ऑफेंड हो जाते हो, वो फ़िल्म ना देखें। भाई भूषण कुमार की जेब में पैसे आ गए, उनके मज़े आ गए, उन्हें को प्रोड्यूस किया है, वांगा साहब ने भी पैसे कमा लिए, को Ranbir Kapoor ने पैसे कमा लिए, वीडियो बना के हमने भी कमा लिए, कौन रह गया एंड में?
चले गए। कट मिल गया वांगा साहब को भी। हाँ। Ranbir Kapoor ने भी वो प्रॉफिट शेयर लिया है। उन्हें पैसा कमा लिया।
क्यों? वॉक्ड आउट ऑफ़ Animal हाँ ये पोस्ट डालने के लिए तू बाहर निकल गया।
ये वाला भी पोस्ट डालना था।
वॉक्ड आउट ऑफ़ Animal किसका फ़ायदा? सबका सिवाय तेरे। <laughs> सॉरी भाई मतलब वॉक्ड आउट ऑफ़ Animal को आप कैसे भी जस्टिफाई नहीं कर सकते।
बैठ और सोच।
<laughs> हाँ बस।
हाँ बस।
हम तो एटलीस्ट आ जाएँगे वो और इसको मतलब वो क्या दिखा रहे हो भाई? ये तो तुम नहीं झेल पे तुम्हारा पहले डिसीज़न ही गलत था। ट्रेलर से तुम क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे?
ट्रेलर देखा तुमने।
हाँ हाँ।
फ़िल्म को ए सर्टिफिकेट मिला।
टाइटल है Animal तुम क्या सोच रहे थे?
Animal टाइटल है।
फ़िल्म में दो खरगोश आएँगे?
मेकर्स ने मेकर्स ने क्लियरली बोला वायलेंस है।
हाँ हाँ ढेर सारा है।
डिस्टर्बिंग चीज़ें होंगी, आप मत देखने जाना।
हाँ हाँ।
फिर भी तुम उठ के चले गए।
क्यों? क्योंकि तुम्हें ट्वीट करना था वॉक्ड आउट ऑफ़ Animal निकल जाओ भाई।
हम्म अब ये तो स्टार्टिंग में तुमने देख ही लिया होगा उन्होंने तुम्हारे साथ क्या किया?
हाँ। <laughs> शुरुआत में ही मैसेज दे दिया था उन्होंने तो।
ये कर दिया तुम्हारे साथ। हाँ शुरुआत में दिया था मैसेज तो।
हाँ और जाते जाते भी दिया फिर एक बार ही एंड तक बैठ गए और कुछ बुरा लिखने जा रहे हो, मुझे तो पैसे दे के जा रहे हो।
तो भी बस।
इस सबसे क्या हुआ, फ़िल्म की बातें होने लगी, दबा के बातें हो रही है फ़िल्म के बारे में, फ़िल्म रेलिवेंट हो गई भाई एक।
भाई रेलिवेंट हो गई फ़िल्म मीम कल्चर में चली गई पैरोडीज बने इतने समय बाद ऐसा कुछ हुआ है किसी फ़िल्म को लेकर।
हाँ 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 जिसकी पैरोडीज बन रही है, ये सब हो रहा है, पूरा दबा के हो रहा है, फिर हाँ क्यों?
हाँ। और किस वजह से? इस वजह से ऐसे लोगों की वजह से।
Walked out of Animal
page भरने हैं मुझे इंस्टाग्राम पे हाँ, लंबे लंबे लिखूँगा।
दूसरा तो लोगों ने इस हद तक लिमिट क्रॉस कर दी कि लिख दिया I feel bad for the ladies in life of Sandeep Reddy Vanga. मैं कुछ नहीं कहूँगा फ़िल्म मेकर ने कहा है।
उसके घर की लेडीज़ नोट गिन रही है इस टाइम।
हाँ ए, ये बहुत ही ये पर्सनल अटैक है भाई।
पैसे चल रहे हैं उनके तो।
मतलब इसके इस, इस हिसाब से तो किसी ने कैसी कैसी फ़िल्में बनी है क्या क्या हुआ है।
यार बागवान में इस हिसाब से तो कितने घर तोड़े?
हाँ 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 भगवान ने कितने घर तोड़े होंगे?
हाँ।
क्या क्या फिल्म उसमें तो ऐसा दिखाया गया है ना कि हाँ हाँ छोड़ ही देते हैं।
यार बच्चे छोड़ ही देते हैं। कितने बच्चों को माँ बाप ने भगा दिया होगा? और क्या हमें भगाएगा पचास साल बाद ये।
<laughs> आज ही निकाल देते हैं इसे।
निकालो इसे यहाँ से। हाँ।
उस फ़िल्म में तो कहीं ना कहीं माँ बाप के अंदर ये इनसिक्योरिटी को जन्म दिया होगा ना।
दिया ही कि भाई कल को हमारे साथ भी ऐसा होगा।
बुरा होगा तो होली पार्टी पे पैसे मत खर्चे।
हाँ। एज अ सोसाइटी we failed हमें तो वॉकआउट करना चाहिए था पापा को लेके बीच में से पापा चलो।
<laughs> हाँ हाँ दो हज़ार चार में मैं दिख रहा हूँ ऑर्कुट पे। वॉक्ड आउट ऑफ़ बागबान। बच्चों के पॉइंट ऑफ़ व्यू से Baghban is a very problematic film.
हाँ।
बच्चों की इमेज कितनी गलत पेंट कर रही है। लेकिन क्या होता है कि भाई चार बुरे बच्चों की कहानी है, ये तो नहीं है सारे बच्चे बुरे होते हैं।
हाँ उसमें एक था ना जो अनाथ बच्चा था आलोक।
हाँ हाँ आलोक अच्छा था।
हाँ वो अच्छा था।
हाँ उससे कुछ सीख लेते हैं या कुछ कुछ हो जाता। मतलब किसी ने बागबान के बारे में ये नहीं बोला कि भाई बागबान जैसी फ़िल्म तो बननी नहीं चाहिए, क्या असर पड़ेगा इसका बच्चों पे। नौ से बारह का शो देखे एक बजे माँ बाप रेलवे स्टेशन पे सो रहे हैं। क्यों भाई बागबान देख लिया हमने तो सीख लिया, ये इन्फ्लुएंस हो गए हम तो।
इन्फ्लुएंस हो गए। Influence
Film will leave bad influence. ये तो उनके जो फ़िल्म मेकर थे कौन से थे, शायद उनकी फ़िल्म है वो बी आर चोपड़ा वगैरह की।
पता नहीं मेकर्स का ध्यान है।
हाँ जिसकी भी फ़िल्म है, जो भी फ़िल्म मेकर है, बड़े टॉक्सिक थे साहब वो तो। बच्चों को इतनी बैड लाइट में उन्होंने दिखाया, सारे बच्चे बिगड़ गए देश के।
वासेपुर देख के गाँव चले गए लड़ाई करने।
<laughs> नहीं वाह।
विधायक को मारेंगे।
और यही ना देखो वासेपुर जैसी फ़िल्म के अंदर भी सेम चीज़ दिखाई जाती है। गैंगस्टर्स की कहानी है वो पूरी की पूरी, गैंगस्टर सारे गलत काम करते हैं।
हाँ। उसमें वो अपनी वाइफ के साथ चीट भी कर रहा है।
हम्म।
उसने दूसरी शादी करके बच्चा कर लिया।
अपनी बहन के बहन पे बहन के साथ भी डोमिनेटिंग बिहेवियर है उसका, सही।
हाँ वो भी है उसने बहन ने दुश्मन के घर शादी कर ली तो गोली मार दी सुल्तान ने।
हाँ हाँ लेकिन उस फ़िल्म की ऐसी कोई बात नहीं करता क्योंकि आदमी लुंगी पहन के कर रहा है ये सब।
<laughs>
लुंगी पहन के ऐसी बदतमीजी करेगा तो कौन इन्फ्लुएंस होगा उससे?
कर ले ये तो ऐसे थोड़ी होता है और क्या।
हाँ हाँ हमारे शहर में लेकिन Ranbir Kapoor ने अच्छे कपड़े पहन के कैसे गंदी बात बोल दी?
गाँव में होता होगा हमारे यहाँ थोड़ी होता है। मैं इन्फ्लुएंस हो जाऊँगा मुझे मैं मैं नहीं देख सकता मैं इन्फ्लुएंस हो जाऊँगा।
मैं तो अब मैं तो अब गंदी बातें करूँगा, अब मैं नहीं हूँ। अरे यार कम ऑन फ़िल्म एक हाँ यार फ़िल्म देखो एंटरटेन हो, भूल जाओ।
कम ऑन यार सिंपल फ़िल्म नहीं देख सकते यार।
और मैं कह रहा हूँ, चलो इस चीज़ पे भी आना है कि नहीं फ़िल्में से लोग चीज़ें सीखते हैं। तो अगर उस हीरो को मैं पहले दिन से ये बोलता आ रहा हूँ, अगर फ़िल्म के एंड में रश्मिका के साथ वो हैप्पी लाइफ जीता गीतांजलि के साथ, बच्चे बच्चे सुबह उठ के उसके पैर छू रहे होते, पापा, मेरे पापा, सब
उसको कुछ नहीं मिला। और उसके पापा उसे गले लगा रहे होते हैं।
ये सब हो रहा होता तो हम मान लेते हैं कि भाई ये तरीका जीवन जीने का सही है, अल्फ़ा मेल बन के ही रहो, ऐसे ही लाइफ जी जाती है।
एंड में भी उसके पापा ने उसको ये बोल दिया कि तेरी वजह से सब गलत हो रहा है जीवन में।
हाँ हाँ पापा ने बोल दिया, बीवी छोड़ के चली गई, बच्चों का साथ नहीं मिला, दोस्त मर गए।
वो एंड में भी जब हर तरीके से जब रो रहा है तो उसके पापा से लिपट के नहीं रो रहा वो तब भी शक्ति कपूर से लिपट के रो रहा है।
हाँ। हम्म। हाँ पापा के साथ हग ही नहीं हो पाया उसका, और ना भाभी वन मिली ना भाभी टू। जब उस कैरेक्टर को कुछ मिला ही नहीं तो अल्टीमेटली तो अगर आपको कुछ सीखना ही है फ़िल्म से तो यही सीखो ना कि इस राह पे चलेंगे तो सब कुछ लुटा भी देंगे और कुछ बन भी नहीं पाएँगे, कहीं पहुँच भी नहीं पाएँगे। एक तो Ranbir Kapoor से चिढ़ भी है क्योंकि लिख नहीं पाते उसकी पोस्ट के नीचे, वो तो मज़े से अपना फ़ोन गेम खेलने के लिए रखता है बस, एक कोई अकाउंट चलाता होगा चलाता होगा, उससे अपनी रील ही देखे सो गया।
बस। हम्म उससे गाली बक देता होगा जो ये उल्टे सीधे लिखने वालों को।
हाँ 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 कहीं कुछ लिख दे, पता किस किसको पता है कि Rocky one four three Ranbir Kapoor का अकाउंट है।
हाँ उधर गाली बक देता होगा। वो गाली देगा चल।
<laughs> उसका कुछ उखाड़ नहीं पाते, सबसे बड़ी झेप तो यही है यार क्या करें, इसका बॉयकॉट नहीं हो रहा, ये नहीं, कुछ नहीं।
फ़िल्म इसकी कमा लेती है इसे नई नई फ़िल्में मिल रही है।
अरे यहाँ तक आलिया भट्ट को कॉल आउट कर दिया यार। आलिया भट्ट ने सिर्फ अपने हस्बैंड की फिल्म को प्रमोट किया, ठीक है, उसमें उसकी बेटी तक को ले आए। आलिया भट्ट ने बड़ी इमोशनल सी पोस्ट डाली कि यार मतलब हस्बैंड की फिल्म आई है, उसकी तारीफ की, ऑफकोर्स हस्बैंड की फिल्म आएगी तो क्राफ्ट वाइज भी खराब होगी तो भी वो तारीफ करेगी, उसका फैमिली यार हस्बैंड है वो उसका। उसने बेटी बेटी का भी डाला कि आज राहा के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है, सब कर रहा है, तो इस पर अटैक कर रहे हैं कि बताओ फिल्म प्रमोट करने के लिए अपनी बेटी तक को ला रही है। कितने लोग हैं जो Animal इसलिए देखने गए होंगे कि भाई आलिया भट्ट ने बेटी के साथ फोटो डाल दी Ranbir Kapoor की, चल Rrrajesh Animal देख के आते हैं।
<laughs>
उस एक पोस्ट से अगर एक बंदा इन्फ्लुएंस हो गया Animal देखने के लिए तो मैं मान जाता हूँ। क्यों यार, राहा के पापा की फिल्म तो चलनी चाहिए यार। राहा शाम को सैरेलैक नहीं पी पाएगी अगर मैं तीन सौ रुपये नहीं दे के आऊँगा थिएटर में तो, है।
कोई नहीं आधे में से उठाएँगे यार वर्कआउट कर लेंगे पर चलते हैं राह के लिए।
हाँ चल वर्कआउट कर लेंगे, पर चलते हैं राहा के लिए चलते हैं। मतलब आप सोचो, आप एक तरफ तो बड़े ये पोस्ट इस उससे लिख रहे हो कि a women should not support such a misogynistic film and you are attacking another women for that.
जिसका तो कोई मतलब भी नहीं है उससे।
वो सिर्फ अपने हस्बैंड की फिल्म प्रमोट कर रही है कि इमोशनल पोस्ट लिख रही है। बेसिक ह्यूमन नेचर है कि भाई मेरे अपने ने कुछ किया है, मैं उसको सपोर्ट करूं, और उसमें आप वो फिल्म एंटी विमेन मिसोजिनिस्टिक है, वही बिहेवियर आपका है, आप दूसरी महिला को इस बात पे अटैक कर रहे हो, बताओ।
फिर एक और निकल आया कि भाई अपने फेवरेट पसंदीदा एक्टर्स को उन्होंने ढूंढ ढूंढ के निकाला कि देखो ये तो ऐसे रोल नहीं करते।
एक्टर्स जो हैं। हाँ उनकी कुछ कुछ क्लिप्स उनकी कुछ कुछ क्लिप्स निकाल के लाए कि कंगना ने कॉफ़ी विद करण पे उस पे सत्यमेव जयते में ये बोला, शाहरुख खान ने ये बोला we as a society were about to fail इन्होंने ग्रेस मार्क्स दिलवा दिए, बच गए बच गए बच गए।
ये तो कभी इस, इस इन्होंने आज तक नहीं किया। हम्म। बचा लिया बचा लिया इन्होंने बचा लिया।
लेकिन सबकी फिर फ़िल्में निकल आई, सबने कुछ ना कुछ किया है। भाई जब भी कोई इस तरीके की बातें बोलता है, अगर तो ये है कि वो जो दिखाया जाता है कि हीरोइन का पीछा किया, जब तक वो नहीं मानी तब तक उसका पीछा किया, स्टॉकिंग की बेसिकली, एंड में वो मान गई, वो गलत चीज़ है। लेकिन जब दिखाया ही जा रहा है कि पीछे भी पड़े, सब कुछ किया, इतना वायलेंस किया, वो मिला ही नहीं।
एक कैरेक्टर Animal हाँ वो पागल दिमाग से हिला हुआ खूब खून खराबा किया गलत किया जिस चीज़ को हासिल करना चाहता था उसके लिए सब कुछ किया नहीं मिला एंड में।
हाँ। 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 हम्म। हम्म। हाँ।
यही तो कहानी है यार।
और कितने सारे लोग तो मुझे इंटरनेट पे पोस्ट डालने वाले वो लग रहे हैं जिन्होंने सिर्फ क्लिप्स देखी हैं, उन्हें आगे पीछे के वो ही नहीं पता।
हम्म। हाँ।
जब Ranbir Kapoor कुछ ऐसा बोल रहा है कि मैं मैं खुद इतने पेन में हूँ, मैं ऐसे जी रहा हूँ, तो तुम्हें पता भी है वो कैसे जी रहा है? फिल्म देखी भी है पूरी, बस वो क्लिप उठा के डाल दी। दूसरा यहाँ तक निकाल रहा है कि Ranbir Kapoor ने तो डिसअपॉइंट किया ही है हमें ये फिल्म करके, रणवीर सिंह ने भी कहीं एक अवार्ड अपना जॉनी डेप को डेडिकेट कर दिया।
ऐसा कैसे कर सकता है?
ऐसे कैसे कर दिया अरे वो भाई ये थोड़ी कह रहा है कि मैं जॉनी डेप से शादीशुदा ज़िंदगी में मानता हूँ ऐसे जीनी चाहिए।
ए सोसाइटी भी फेल। नहीं, मैं joint of मैं जॉइंट ऑफ़ डेप को ये अवार्ड इसलिए देना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने तलाक लिया उन्होंने जो भी करा जो भी लफड़ा किया जिस वजह से भी तलाक हुआ मैं बहुत एडमायर करता हूँ इनकी इन हरकतों को।
actor to actor compliment है। तलाक ले लिया। हाँ। कहीं उस
ऐसा थोड़ा ही कहा भाई।
मैं इनकी मैरिटल लाइफ को ऐसे इन्हें बड़ा एडमायर करता हूँ। ये बोला उसने कहीं, अरे एक एक्टर दूसरे एक्टर को कॉम्प्लीमेंट ना दे, एक एक्ट्रेस अपने एक्टर हस्बैंड की फिल्म प्रमोट ना करे, क्यों? इन्हें ये कैंसिल कर देंगे वरना तुम्हारे कैंसिल होने के डर से है दुनिया चले। सबको उठा उठा के ज़बरदस्ती भाई लेजिट बातों पे क्रिटिसाइज करो कि कहानी फुद्दू है, ये तो देखी हुई कहानी है, मतलब ये एक्टिंग अच्छी नहीं लगी, गाने अच्छे नहीं लगे। बिना उसके गाने के रील नहीं बन रही है आज की डेट में किसी की।
हम्म।
इतना तगड़ा म्यूजिक बना है, कोई बात कर रहा है उस पर? जिन चीज़ों पे बात होनी चाहिए करनी, एक डायरेक्टर के खिलाफ बायस है कि इसने ऐसे कैसे ये चीज़ कर दी।
इस तरह की फिल्मोग्राफी करता है। I am not gonna watch any Vanga movie ever ये कर दिया भाई।
हाँ हाँ
वांगा भाई ने बोला।
हाँ हाँ भाई ने फिल्म में मैसेज दिया हुआ है तुम लोगों के लिए, कमा लिए भाई उसने जितने पैसे कमाने थे।
<laughs>
वो Animal पार्क भी बनाएगा।
अब तो उसके नए नए स्टेटमेंट आ रहे हैं ना कि मैं और डार्क बनाने वाला हूँ।
हाँ
एक और आइडिया मेरे पास रणबीर को ले गई।
एक तो कॉमेडी बनाने वाला है वो, उसमें क्या हल करेगा?
सोचो उसकी कॉमेडी क्या होगी।
तुम उसके ट्रैप में फंस रहे हो, वो चाहता था ऐसी बातें हों, इससे फिल्म और रेलेवेंट होगी और लोग देखने जाएंगे।
आपने एक हाँ।
You have just done that. कोई
आपको वर्कआउट करना थिएटर के बाहर से करते कि मैं थिएटर के बाहर से
<laughs> टिकट टिकट खरीद के जो भी बाहर निकला है ना, उसने ये बता दिया कि भाई मैं भी टिकट लेके गया था और लोग भी टिकट लेंगे, और जो जो टिकट लेगा वो पैसा वांगा की जेब में जाएगा, उससे वांगा की लाइफ में जो लेडीज़ हैं उनकी लाइफ बेटर बनेगी।
हाँ।
तो पर्सनल अटैक, अपने बायस से क्रिटिसाइज़ करना, ये सब कुछ भी मुझे समझ नहीं आता। हाँ वो criticism मुझे समझ में आता है कि रणबीर साले बनता है इतना अल्फा मेल और सिगरेट पी रहा है कोई ऐसी वाली हल्की वाली, लोग वो ढूंढ के लाएंगे साले पता नहीं कौन सी डबल मिंटोरी वाली सिगरेट पी रहा है। मैंने ये फिर भी सही है, किसी ने इतना ध्यान तो दिया।
कि ये वाली सिगरेट पी रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। criticism ऐसा करो जो समझ में आए। आपका बायस अगर criticism से दिख रहा है तो उससे आप ही का नुकसान है, आप कुड़ते रह जाओगे, परेशान हो जाओगे, इतना इतना ट्रॉमेटाइजिंग हो गया इन लोगों के लिए।
भाई परेशान हो गए यार सुबह की पोस्ट शाम की पोस्ट।
अरे ये फ़िल्म चल गई, अपने वाड़ा वाओ के एडिट आ गए, मेलोनी के साथ में ये मेलोडी हो गया, इतने बढ़िया बढ़िया क्यूट एडिट आ गए।
हम्म। हाँ मेलोडी हो गया।
ये क्या है तो सिंगल है, इनकी ज़िंदगी में प्यार तो है नहीं, ये प्यार की कमी है ज़िंदगी में जो ऐसी चीज़ों पे ऑफेंड होना।
हाँ हाँ। उनका है कि भाई और क्या?
उनके भाई वो एमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट हो गए। <laughs> कौन से गाने के लिए जो गाया उन्होंने, आने वाले पूरे गाने उनके बढ़िया चल रहे हैं, एडिट बढ़िया चल रहे हैं, तीन राज्यों में इलेक्शन भी जीत गए, वो भी ऐसे नहीं कुछ क्लोज कंटेस्ट में, झाड़ू मार दी क्लीन स्वीप एकदम।
झाड़ू मार दिया।
इतना इनका हो गया कि हवा सांस लेने लायक नहीं बची।
मैं करूँ तो करूँ क्या?
करूँ तो करूँ क्या, इसके तो एडिट भी चल रहे हैं, ये तो इलेक्शन भी जीत गया, इनकी तो फ़िल्म भी चल गई, क्या करूँ कैसे रहूँ।
इधर ये फ़िल्म आ गई ये कैसा हो रहा है क्या करूँ? सुबह इससे गान जल्दी शाम को इससे <laughs> ये हो रखा है फ़िलहाल।
शाम को यहाँ से धुआँ आ रहा,
फिर इलेक्शन जीत गए वहाँ दिल में दर्द बैठ रहा।
अरे यार आंखों से आंसू बह रहे, शरीर के हर छेद से द्रव्य पदार्थ बाहर आ रहे हैं, क्योंकि नहीं समझ में आ रहा है कि कोई इतना बढ़िया वीकेंड कैसे जा सकता है सर्टेन तरीके लोग। पर अच्छा रहा है ना भाई, फेयर criticism आपको कुछ करना है तो आप करो, अदरवाइज ऐसे।
यार एक बोर्ड बैठा है जो फ़िल्म के लिए सेंसर बोर्ड जो फ़िल्म को सेंसर करता है।
हाँ हाँ
ऑब्वियसली उन्हें बहुत सीन काटे होंगे जो उसको इससे भी खराब लगे होंगे।
बहुत काटे होंगे वहाँ, और आप सोचो उसके ही ऑलरेडी अगेंस्ट है कि भाई लिबर्टी होनी चाहिए, दिखाने दो।
हाँ। अच्छा वही किसी और फ़िल्म को काट देता है तो इन्हें चाहिए होती है कि सिनेमा की आज़ादी।
हम्म क्यों हाँ क्यों कर दिया?
क्यों काटे क्यों काटा सिनेमा में तो आज़ादी होनी चाहिए है ना?
हर फ़िल्म मेकर को आज़ादी होनी चाहिए ना फिर।
फिर सबको होनी चाहिए हर तरीके की सिनेमा को होनी चाहिए।
भाई लोग हमें हमारे को शेयर कर रहे थे, वो मनोज वाजपेयी का एक वीडियो है, मनोज वाजपेयी ने कबीर सिंह के रिलीज़ के बाद यही बोला था, यही सवाल उनसे पूछा गया था ऐसे ही जैसे आजकल पूछा जा रहा है।
हम्म।
उन्होंने कहा कि अगर आज फिर आप इस फ़िल्म मेकर को रोकोगे तो कल कोई आपकी वाले को रोकने आएगा तो फिर आप कुछ नहीं बोलने लायक बचोगे, किस कोई और आपकी फ़िल्म से आपके फ़िल्म मेकर की आइडियोलॉजी से एग्री नहीं करेगा, फिर आप उसे रोकने आओगे क्या?
सेम सेम यही बात है। हाँ। कश्मीर फाइल्स में इन्हें कट चाहिए थे।
हाँ
वहाँ था कि सिनेमा की आज़ादी को छीन लिया जाए।
हाँ कहीं और अगर कट लग रहे हैं वो गलत है।
चाहिए।
ऐसे आपका पार्शियल वो नहीं होना चाहिए। अपने भाई criticism आपके अगर बायसेस से निकल के आ रहे हैं तो वो आपको एक्सपोज करते हैं, किसी फ़िल्म मेकर को नहीं। कोई पॉइंट नहीं है ये सब बातें फिजूल की करने का। इसे प्राइड की तरह तो बिल्कुल ही मतलब कि हमने नहीं देखी, हमें अच्छी नहीं लगी, कोई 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 दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, ठीक है।
यही हो गया है।
उतने पैसे कमा लिए हैं और सेम डे सैम बहादुर लगी थी, सबसे बड़ी बात।
क्यों नहीं गए देखने यार? उसके लिए क्यों नहीं पोस्ट डाले? एक पोस्ट डालते कि मैं सैम बहादुर देख के आया यहाँ से मैं निकल गया यहाँ से मैं निकल गया था फिर मैं सैम बहादुर देखने गया और मुझे बहुत अच्छी लगी।
हाँ, how many of you have promoted that film? हाँ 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 सैम, जो जो काम आपको करना चाहिए आपको यार, तो आप कुछ कंस्ट्रक्टिव करो।
हाँ।
किसी को आप नीचा क्यों गिरा रहे हो, कॉल आउट क्यों कर रहे हो ऐसे? हाँ भाई आप उसकी बात करो।
मैसेज चाहिए था फ़िल्म में आपको मिलता सैम में?
हाँ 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 ले लेते आप, हाँ दिखा दे। वो देखने जा नहीं रहे हो, देखनी भी है, कमी भी इसमें निकाली और मोस्ट ऑफ देम तो बिना देखे कि मैं देखूंगा तो नहीं, ये भी लिखते हैं कितने लोग तो।
हाँ वॉकआउट भी इसमें से ही करना है। बकचोद।
ऐसे तो मेरे कोई प्लान नहीं है देखने के, लेकिन जो इंटरनेट से मैंने सुना है तो ये है, मुझे अच्छा नहीं लगा। भाई मत सुन इंटरनेट से ऐसी चीज़ें, ठीक है।
खुद देख, क्राफ्ट पे जज कर, क्राफ्ट अच्छा नहीं है तो बोलो। बाकी हम when we से Ranbir Kapoor का दलाल, वी आर हिज एक्टिंग का दलाल। एक्टिंग उसकी एक नंबर है, फिल्म का क्राफ्ट एक नंबर है। क्राफ्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये फिल्म ज़रूर देखने जाएँ। राम गोपाल वर्मा ने एक रिव्यू किया है इस फिल्म को, वो आप पढ़ें, उन्होंने क्या बातें बोली हैं। ठीक है, ये साले जेन जी इनके हिसाब से तो वो आदमी भी
<laughs>
पता नहीं है उसने कितना पाथ ब्रेकिंग काम किया है, किस किस लोगों को मौका दिया है उसने। भाई इनके हिसाब से बने फिल्म, आर चीज़ बने, बाहर भी बने।
ठुमके लगे हैं।
बाहर भी तो अच्छी फिल्म है एक्चुअली, आर चीज़ बने साल में दस बारह बार, फैमिली एंटरटेनर नहीं थी।
हाँ। तो मज़ा आ जाएगा इन्हें बस। चलिए।
ये हमारी ओपिनियन है, आपकी क्या है इस criticism पे ओपिनियन? Animal फिल्म पे कुछ है वो भी बताएं, Animal फिल्म के criticism पे भी कुछ ओपिनियन है तो वो भी बताएं। हम बहुत टॉलरेंट लोग हैं, हम सब सुनेंगे, हम ऐसा नहीं कहेंगे कि साले ऐसा कैसे लिख दिया।
हम बीच रिव्यू में वॉकआउट करें।
हाँ, I was reading this comment, I walked out midway. नहीं, पूरा पढ़ेंगे हम आपका, भर भर के आप कमेंट करें, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
सब्सक्राइब करें चैनल को, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।
Bye bye.